हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं ओम जी अवस्थी और आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है atp star के इस प्यारे से यूट्यूब प्लेटफॉर्म में। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आपने थंबनेल में यहां पर देख ही लिया होगा, आज हम लोग wbjee की स्ट्रैटेजी के ऊपर यहां पर डिस्कस करने जा रहे हैं, है ना। आज हम लोग बातें करेंगे कि wbjee exam कैसे JEE main से यहाँ पर डिफरेंट है, क्या-क्या डिफिकल्टी लेवल यहाँ पर होता है, है ना, और एग्जाम पैटर्न भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे हम लोग, ठीक है ना। और हाई वेटेज जो चैप्टर्स हैं यहाँ पर वो भी देखेंगे, कौन-कौन सी यूनिट्स जो हैं अपने पास यहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स में आती हैं जिनमें हाई वेटेज होता है, ठीक है, वो भी चीजें यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे। आइए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं डिफिकल्टी लेवल। तो अगर डिफिकल्टी लेवल की बात करें तो भाई साहब अपने पास जो JEE मेन है उससे ये इजियर ही होता है, है ना। तो इसमें डरने की कोई बात नहीं है कि ये JEE मेन से भी ज्यादा डिफिकल्ट है, बट यहां पर क्या होता है कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा होते हैं, ठीक। नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो अपने पास JEE मेन में होते हैं वो कितने होते हैं, 75 क्वेश्चन। ओवरऑल क्वेश्चन आते हैं 90, बट उसमें से हमें सेलेक्ट करके 75 क्वेश्चन यहाँ पर करने होते हैं इन 3 आवर्स, यानी नंबर ऑफ आवर्स यहाँ पर है 3 आवर्स। और wbjee की अगर बात करें तो यहां पर है 155 क्वेश्चन, यानी 155 क्वेश्चंस इन 4 आवर्स। तो नंबर ऑफ आवर्स यहां पर ज्यादा जरूर है, बट नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी यहां पर ज्यादा है। तो ये चीज हम लोग को यहां पर देखनी होगी कि यहां पर हमें स्पीड चाहिए। इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए हमें सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट है वो किसकी है, स्पीड की। और स्पीड सिर्फ आती है किससे, प्रैक्टिस करने से। तो प्रैक्टिस की भाई साहब यहां बहुत ज्यादा नीड है, ठीक है ना। आइए आगे देखते हैं। अगर हम लोग बात करें यहां पर wbjee का टेस्ट फॉर्मेट क्या है, तो टेस्ट फॉर्मेट में सबसे पहले बात होती है मैथमेटिक्स की। तो मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट वाइज ही यहां पर वेटेज सबसे ज्यादा है, क्योंकि यहां पर मैथ्स के अकेले 75 क्वेश्चंस हैं और मैथ्स का एक अलग ही पेपर होता है। पेपर 1 जो होता है पूरा मैथमेटिक्स पर बेस्ड है। 75 क्वेश्चंस यहां पर हम लोग को देखने को मिलेंगे, जो कि 3 कैटेगरीज में यहां पर डिवाइडेड है। फर्स्ट कैटेगरी ऐसी है जिसमें हम लोगों को 1 मार्क का क्वेश्चन मिलेगा और जिसकी निगेटिव मार्किंग है 1/4, ठीक। कैटेगरी 2 अपने पास ऐसी है जहां पर हम लोग को 2 मार्क का क्वेश्चन मिलेंगे, जिसकी निगेटिव मार्किंग आपको मिलेगी 1/2, ठीक है ना। बट कैटेगरी 3 में मोर देन 1 आंसर्स होते हैं, बट वहां पर निगेटिव मार्किंग हम लोग को देखने को नहीं मिलेगी। तो यार टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस अगर बात करें मैथमेटिक्स में है 75। तो यानी इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए सबसे ज्यादा ध्यान देने की किस पे ज्यादा जरूरत है, मैथमेटिक्स में, ठीक है ना। ये बात हम लोग को समझ में आ गई। ओके, आगे आओ। फिजिक्स की अगर बात करें, फिजिक्स में यहां पर कैटेगरी 1 में 30 क्वेश्चन है, कैटेगरी 2 में 5 और कैटेगरी 3 में भी 5। ओवरऑल 40 क्वेश्चन यहां पर फिजिक्स में आपको देखने को मिलेंगे और 40 ही क्वेश्चन आपको यहां पर केमिस्ट्री में देखने को मिलेंगे। ये बात हो गई अपने पास wbjee के टेस्ट फॉर्मेट की। ओके, अब यहां पर हम लोग बात करेंगे कि वेटेज कैसे क्या ज्यादा है, है ना, कैसे किसमें कौन कौन सी यूनिट्स का यहां पर वेटेज ज्यादा है, तीनों की हम लोग बात करेंगे, फिजिक्स की भी, केमिस्ट्री की और मैथ्स की भी। आइए देखते हैं।
तो सबसे पहले अगर वेटेज की बात करें फिजिक्स की, तो फिजिक्स में देखिए थर्टी सेवन परसेंट का जो पोर्शन है अपने पास वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म से आ रहा है, ठीक है ना। यानी अगर इलेक्ट्रो आपका यहां पर स्ट्रांग है तो आप बहुत ही इजीली यहां पर फिजिक्स में मार्क्स स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर 37% यहां पर वेटेज है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का। सेकंड यहां पर देखिए मैकेनिक्स भी बहुत ज्यादा पूछा जा रहा है, 28%, है ना, यहां पर 28% मैकेनिक्स है। मॉडर्न फिजिक्स आपको 10% तक मिल जाएगा, 10% मॉडर्न फिजिक्स इजी भी होती है, ओके। ऑप्टिक्स की बात करें 8% और थर्मोडायनेमिक्स अपने पास 12% यहां पर देखने को मिलेगी, ओके। आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें वेटेज की केमिस्ट्री में, तो केमिस्ट्री में यहां पर एक फायदा भाई साहब फिजिकल केमिस्ट्री 38.5%, ठीक है, 38.5% यानी क्या है फिजिकल केमिस्ट्री। तो जिनको भी न्यूमेरिकल बहुत ज्यादा पसंद होते हैं, सॉल्व करना अच्छा लगता है और प्रैक्टिस है भरपूर, तो बहुत ज्यादा वेटेज है यहां पर फिजिकल केमिस्ट्री का। उसके बाद ऑर्गेनिक है अपने पास 32.3% और इनऑर्गेनिक भी अपने पास आती है 29.2% तक। ये अपने पास ओवरऑल केमिस्ट्री का वेटेज है। और यहां पर जो पेपर होता है भाई साहब वो क्या होता है, इजी ही मिलेगा आपको केमिस्ट्री में, ठीक है ना, ज्यादा यहां पर डिफिकल्टी आपको देखने को नहीं मिलेगी। नेक्स्ट देखते हैं मैथ्स। तो भाई साहब WBJEE को निकालने का जो तरीका है वो मैथ्स से ही होकर जाता है। अगर आपका मैथ्स स्ट्रांग है तो आपका WBJEE आसानी से इजीली ही क्रैक हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो मैथ्स की अगर यहां बात करें तो सबसे बड़ा पोर्शन अगर आप देखें यहां पर वो है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के यहां पर बहुत ही ज्यादा क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि इसका वेटेज अराउंड कितना है 35.2%, 35.2% यहां पर वेटेज है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का अकेले ही। उसके बाद करें अलजेब्रा की, ठीक है ना, अलजेब्रा में यहां पर परमुटेशन कॉम्बिनेशन और ये अपने प्रोबेबिलिटी के भी क्वेश्चन यहां पर देखने को मिलते हैं हम लोग को। अलजेब्रा है यहां पर 28.6% वेटेज इसका। कैलकुलस, कैलकुलस का भी ठीक ठाक यहां पर वेटेज है 26.7%, ठीक है। और मिसलेनियस बाकी जो भी अपने चैप्टर्स बचते हैं वो 9.5% में ही आते हैं। तो अगर आपका यहां पर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, अलजेब्रा और कैलकुलस यूनिट्स यहां पर आपकी मैथ्स में कंप्लीट है तो एक अच्छे चांसेस है कि आपकी एक अच्छी रैंक यहां पर आ सकती है, ठीक है। उसके बाद अगली बात हम लोग करते हैं यहां पर कि कैसे अब इस प्रिपरेशन को हम लोग आगे बढ़ा सकते हैं, कैसे अपनी प्रिपरेशन को एक बूस्ट दे सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं WBJEE का एक क्रैश कोर्स। जी हां प्यारे बच्चों, WBJEE का क्रैश कोर्स जिसमें एनरोल होकर आप WBJEE को एक आसानी से एक स्ट्रैटेजी के साथ यहां पर क्रैक कर सकते हैं। यहां पर WBJEE के क्रैश कोर्स में आपको यहाँ पर प्रीवियस ईयर केमिस्ट्री पेपर का एनालिसिस, उसी तरह मैथ्स और फिजिक्स दोनों का एनालिसिस प्रीवियस ईयर पेपर्स का मिल जाएगा, ठीक है। Three W B J E pattern full syllabus test आपको यहां पर मिल जाएंगे, ठीक है ना, क्योंकि टेस्ट देना बहुत ज्यादा जरूरी है, है ना। टेस्ट आप दोगे तो आपको रियलाइज होगा कि यार ये ये चीजें हमारी कमजोर हैं, हमें इस पे वर्क करने की जरूरत है। ओके, तो टेस्ट भाई साहब बहुत ज्यादा जरूरी है। और आपकी प्रैक्टिस के लिए यहां पर केमिस्ट्री, फिजिक्स और मैथमेटिक्स के तीनों के मास्टर क्वेश्चन बैंक भी यहां पर अवेलेबल है, जो कि आपकी तैयारी, आपकी प्रैक्टिस को बहुत ही अच्छी डायरेक्शन दे सकते हैं। ओके, तो ये WBJEE crash course है जो कि आप हमारी वेबसाइट या ऐप के थ्रू वहां पर इनरोल हो सकते हैं। वहां आपको, आपको लॉगिन करना पड़ेगा और उसके बाद आप इनरोल हो सकते हैं, ठीक है ना। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में ये WBJEE का क्रैश कोर्स आपको मिल सकता है। चलिए आगे अगर बात करें तो WBJEE exam जो है ये अपना क्या है, स्पीड बेस्ड एग्जाम, क्योंकि यहां पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस अपने पास बहुत ज्यादा है। 155, 155 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे जो कि JEE मेन के कंपैरिजन में जस्ट डबल से ज्यादा है, ठीक है ना। तो यानी यहां पर हम लोग को क्या करना पड़ेगा, अपनी स्पीड पर वर्क करना पड़ेगा। स्पीड पर वर्क कैसे होगा, जो हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है ना। हम लोग को यहां देखना है कि यहां पे जो अपने पास जो क्वेश्चंस आते हैं ना, JEE मेन से ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, मॉडरेट लेवल के ही क्वेश्चन है। मॉडरेट लेवल यानी JEE मेन का लेवल भी नहीं यहां पर छू पाएगा। कुछ क्वेश्चन आपको मैथ्स में ही ऐसे दिखाई पड़ेंगे जो लगेगा कि हाँ ये एक तगड़े क्वेश्चंस की कैटेगरी में आ सकता है ना, वो कुछ नंबर ऑफ क्वेश्चंस ही आपको ऐसे देखने को मिलेंगे। तो यहां बेसिकली क्या है, स्पीड बेस्ड एग्जाम है। कुछ क्वेश्चन आपको ऐसे भी मिल जाएंगे जो सीधे सीधे हो जाएंगे, ठीक है ना, बिल्कुल सीधे सीधे, वो आपको मोस्टली किसमें, एक मार्क के क्वेश्चन में देखने को मिलेगा। ओके, ये बेसिकली क्या है, स्पीड बेस्ड एग्जाम। नेक्स्ट बात करें स्टडी मटेरियल की। अब स्टडी मटेरियल तो हमारे क्रैश कोर्स में ही अवेलेबल है, जो आपको मास्टर क्वेश्चन बैंक यहां पर दिया गया है उससे अगर आपने प्रैक्टिस कर लिया तो उतना ही सफिशिएंट है। अगर आप JEE मेन की पहले से ही यहां प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी बात होगी, साथ साथ यहां पर आप प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखें मॉक टेस्ट। तो भाई साहब किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए मैं हमेशा बच्चों से कहता हूं कि मॉक टेस्ट देना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आप मॉक टेस्ट जब देते हो तो एक एनवायरनमेंट क्रिएट कर लेते हो कि हाँ भाई मैं टेस्ट दे रहा हूं और मुझे इतना टारगेट लाना है, इतना स्कोर करना है, ये टारगेट है मेरा, ठीक है ना। तो आपके दिमाग में वो चीज चलती है और जब आप रियल में एग्जाम देने जाते हो तो आपको ज्यादा वहां पर दिक्कत नहीं होती है, है ना, आपकी चीजें उसी हिसाब से चलती हैं। तो ये सारी बातें आज हमने यहाँ पर डिस्कस करी हैं WBJEE के ऊपर। फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। और जो भी अपने पास सीरियस एस्पिरेंट हैं WBJEE को लेकर, वो बिल्कुल क्रैश कोर्स में एनरोल हो जाएं और अपनी एक तैयारी को एक बढ़िया सा बूस्ट दें, है ना। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much.